उसी उंगली से आप डैंड्रफ को इच करते हैं और अपने फोरहेड पे उंगली लगाते हैं। पूरे दिन ऑयल लगा के रखते हैं, वो टपकता है और फोरहेड पे आपके पोर्स को ब्लॉक कर सकता है। आपको जो च्युइंगम है, क्या वो Jawline दे सकती है? ये वायरल जॉ शेपर्स है, mewing technique बहुत वायरल है यूट्यूब पे, जिसके अंदर आपने फेक थंबनेल्स देखे होंगे बहुत यूट्यूब पे। आपको Blackhead strip घर पे बना के निकाल सकते हैं। उस पोजीशन करें जहां पे Blackhead है उसको। Hi guys, welcome back to my channel. This is Karan Jingro, your own the Formal Edit. अब लाइफ में आपको बहुत प्रकार की इन्वेस्टमेंट दिखेगी, लेकिन जो बेस्ट इन्वेस्टमेंट होती है वो है सेल्फ इन्वेस्टमेंट, मतलब खुद के ऊपर, अपनी ब्यूटी पे, अपनी बॉडी पे। कई लोग इस इन्वेस्टमेंट को थोड़ा एक्सट्रीम में ले जाते हैं, लेकिन आम आदमी भी इन्वेस्ट करता है अपनी ब्यूटी पे और बॉडी पे, लेकिन करते करते छोटी छोटी मिस्टेक्स कर देता है जो बैकफायर हो जाती है, जो आपका समय, आपका पैसा, स्किन, हेयर कभी कभी खराब कर सकता है। तो वो क्या गलतियां हैं और उसको कैसे ठीक करे, आइए बात करते हैं। दस साल पहले इसको देख के मेरे घर वाले बोलते थे, बेटा ये तो कमजोरी है, बट अब जो आपकी Jawline है बहुत सेक्सी लगती है, एक हार्ड वर्किंग और पावरफुल मैन को इंडिकेट करती है as per the survey. But आपको जो च्युइंगम है, क्या वो Jawline दे सकती है? एक बहुत कंट्रोवर्शियल चीज़ है। च्युइंगम रेगुलर खाना यहाँ पे जो आपका मसल होता है, मैसेटर मसल, उसको स्ट्रेंथन करता है। आपको टाइट फीलिंग आती है ज़्यादा खाने से, बेसिकली जैसे मसल पंप करते हैं वैसे ही। लेकिन एक्चुअली Jawline के लिए क्या रिक्वायर्ड रहता है? आपकी ये बोन को कहते हैं जॉ बोन को मैंडिबल बोन, उसका स्ट्रक्चर, आपके जो चीक पे फैट पैड है वो कितने कम है, आपकी जो नेक की जो स्किन है वो एक्सेस है या नहीं, ये मैटर करता है। ना कि च्युइंगम आपकी Jawline को कभी भी पॉप आउट कर सकता है या कोई भी जो आपके वायरल जॉ शेपर्स है, spot reduction is never possible. What actually will work is body fat percentage को कम करना, फेस पे जो ब्लोटिंग करते हैं वो जंक फूड कम करना, पानी ज्यादा पीना और रेगुलर एक्सरसाइज करना। ब्रिटिश ऑर्थोडोंटिस्ट जिनका नाम था डॉक्टर म्यू, उनके नाम पे mewing technique बहुत वायरल है यूट्यूब पे, जिसके अंदर आपने फेक थंबनेल्स देखे होंगे बहुत यूट्यूब पे, जिसके अंदर क्या करते हैं वो एक गंदे एंगल से फोटो दिखाते हैं, एक अच्छे एंगल से, सात दिन में सरप्राइज रिजल्ट्स। इतनी जल्दी नहीं कोई रिजल्ट आता because it's a lifestyle, जबरदस्ती नहीं कर सकते। इस टेक्निक के अंदर आपकी टंग को ऊपर टच करके रिलैक्स करना होता है और उसकी हैबिट डालनी होती है, ना कि जबरदस्ती प्रेशर करके, और इतने सरप्राइज रिजल्ट्स नहीं आते। It takes time because उसको मैंने क्या बोला, it's a lifestyle. हाँ, और उसके साथ कैलोरी डेफिसिट करेंगे लंबे टाइम तक, it might give you good results. जब अलग अलग लोगों से हाथ मिलाते हैं तो पता है कितना कंट्रोल करना है हाथ को, कभी बॉस से अलग, दोस्त से अलग और गर्लफ्रेंड से अलग। सो, वैसे ही आपको फोर्स को कंट्रोल करना होता है अपनी ब्यूटी को मेंटेन करने के लिए। ज्यादा तेज फेस पे टावल रगड़ेंगे तो पोर्स छिल सकते हैं, स्किन प्रॉब्लम्स बढ़ सकती है। सेम बालों पे रगड़ेंगे तो ज्यादा फोर्स से आपके बाल टूट सकते हैं, ज्यादा फोर्स से गम पे गम ब्लीड कर सकते हैं। अलग अलग तरीके के फोर्सेस होते हैं, लो, मीडियम एंड उखाड़ दूंगा। आपको लो मीडियम जैसे गर्लफ्रेंड का हाथ पकड़ते हैं ना, वही फोर्स बेस्ट है आपके स्किन, दांतों और बालों के लिए। एंड बेस्ट मोशन जिससे प्रोडक्ट एब्जॉर्ब भी हो और बेस्ट रिजल्ट दे इस सर्कुलर मोशन, चाहे स्किन, बालों या दांतों पे। अपने फेस या फोरहेड पे बहुत बार tiny bumps नोटिस कर रहे होंगे। अगर आप इनमें से कोई मिस्टेक कर रहे हैं तो आपको अब से बंद करनी पड़ेगी वो डैंड्रफ प्रॉब्लम को ट्रीट ना करना। वही डैंड्रफ प्रॉब्लम फंगस से कॉज होता है एंड इस्केपेबल आपकी स्किन को, फोरहेड को इरिटेट करे, वहां tiny bumps हो जाए। उसी उंगली से आप डैंड्रफ को इच करते हैं और अपने फोरहेड पे उंगली लगाते हैं। एंड क्या पूरे दिन ऑयल लगा के रखते हैं, वो टपकता है और फोरहेड पे आपके पोर्स को ब्लॉक कर सकता है। वो स्वेट आने के बाद वो गंदे हाथ लगाना वहां पे, या स्वेट आने के बाद गंदे किसी टावल या हैंकरचीफ से पहुंचना, या फोरहेड पे कभी उस तरह या थ्रेडिंग कराते हैं उसके बाद पोर क्लोजिंग पैक नहीं लगाते, या मेसी हेयर स्टाइल्स रखते हैं जो आपके फोरहेड से चिपके रहते हैं और बालों की केयर नहीं करते। ऑयल है, डर्ट है, प्रोडक्ट बहुत दिनों लगे हुए हैं, उससे भी tiny bumps हो सकते हैं। टी जोन बहुत ज्यादा ऑयली रहता है, पूरे पूरे दिन फेस ऑयली रह रहा है और आप फेस वॉश नहीं कर रहे या ज्यादा रगड़ के आप टावल यूज करते हैं, ये सारे reason can cause tiny bumps. यार एक बात बताओ, हफ्ते में एक आध बार जिम जाओगे बॉडी बनेगी क्या? या महीने में एक आध बार गाड़ी चला ली तो हाथ साफ हो जाएगा? उसका आंसर है क्या? नहीं। सेम वे जब आप सैलून जाके दो तीन महीने में एक बार फेशियल कराते हो तो स्किन बदल जाएगी या ग्लो करने लग जाएगी हमेशा के लिए? नहीं है ना आंसर। तो उसका आंसर आपको पता है। करते क्या है लोग, एक्स्ट्रा ऑयल और डर्ट जब हटता है दो तीन दिन के लिए फेस फ्रेश लगता है, लेकिन दो तीन दिन बाद <laughs> तो ये बेसिकली जो 600 से 1000 रुपये खर्चा हो रहा है, इसको ब्रेक डाउन करके देखे क्या होता है। सबसे पहला स्किन का आपका डर्ट रिमूवल होता है, आपको स्टीम देके स्क्रब करके आपके डर्ट हटाते हैं, Blackhead को एक्सट्रैक्ट करते हैं। सेकंड प्रोसेस फेस पैक लगाते हैं, स्किन को नरिश करते हैं। अभी सारी चीजें छोड़ के अगर एक आध प्रोडक्ट में डेली बेसिस पे आप फेशियल करने लग जाएं तो उसमें क्या बुराई। अब इसको घर पे करने के लिए हमने ईजिली दो हिस्सों में डिवाइड करा है। सबसे पहला क्या है, डर्ट रिमूवल, जो आपको डेली नहीं करना है, पंद्रह बीस दिन में जब भी आपको टाइम मिले दस मिनट का तब करना है। उसमें आपको स्टीम लेनी है, स्टीमर से या पतीले से जो भाप आती है वो करता क्या है आपका बेसिकली जो भी एक्स्ट्रा ऑयल है या साथ साथ जो बैक्टीरिया acne कॉज करता है उसको हटाता है एंड पोर्स को बहुत सॉफ्ट कर देता है। जो भी आपका blackhead dead skin cell होंगे उसको इजीली आप निकाल सकते हैं Blackhead एक्सट्रैक्टर से डिटॉल में डिप करके। हल्का सा सेंटर पोजीशन करें जहां पे Blackhead है उसको प्रेस कर दे, निकल जाएगा। डिफिकल्ट लगता है ये प्रोसेस तो उसके अंदर आपको Blackhead strip घर पे बना के निकाल सकते हैं, उसका लिंक मैंने नीचे दे रखा है। और जब निकल जाए उसके बाद पोर क्लोजिंग पैक जरूर लगाना है जिससे आपको acne के चांसेस ना हो। अब सेकंड स्टेप जो आता है वो डेली बेसिस वाला है, मतलब स्किन को नरिश करना या रिजुविनेट करना। जब स्किन केयर की वीडियो डालता हूँ बहुत कंसर्न्स आते हैं, यार मैं स्कूल कॉलेज जाता हूँ या वर्क प्लेस पे जाता हूँ तो उस चक्कर में क्या होता है इतने सारे प्रोडक्ट नहीं लगाए जाते या कौन सा कब लगाना है, gets very complicated. So after a detail research ऐसा प्रोडक्ट निकाला है जो सारे कंसर्न्स को दूर करे। वो है Bare Body Plus का Face Glow Cream, क्योंकि उसके अंदर एस पी एफ थर्टी है जो आपके सन डैमेज से स्किन को प्रोटेक्ट करेगा। साथ साथ नियासिनामाइड है, वो करता क्या है acne को रिड्यूस के साथ साथ आपकी pigmentation एंड dark spots को भी हटाता है। Natural oils like jojoba oil है, वो करता क्या है आपकी स्किन को नेचुरली मॉइस्चराइज करता है एंड हाइड्रेट रखता है। इसीलिए Bare Body Plus का face glow cream is a practical solution for clear glowing skin for everyone. जब भी आप फेस वॉश करते हैं आपको पी साइज अमाउंट लेना है, डॉट्स लगाने ऑल ओवर द फेस और उसको सर्कुलर मोशन में मसाज करना है। And the best time is एक बार मॉर्निंग में and before sleeping will give you the best results. Link मैंने इसका नीचे दे रखा है। बियर्ड आजकल एक फेस एक्सेसरी की तरह ज्यादा काम कर रहा है। वो आजकल इतनी हाइप है, पीयर प्रेशर है, जिसके कारण चौदह सोलह साल के लड़के जिनके जेनेटिक्स अलाउ भी नहीं कर रहे, minoxidil हो गया, डर्मा रोलर हो गया, बियर्ड ऑयल्स पे खर्चा करे जा रहे हैं और वो लोग अपना अंपायर बड़ा कर रहे हैं। और ये सारी जो टेक्निक्स है ना, इनमें से कोई एक मैजिक पिल की तरह कोई भी काम नहीं करता कि लगाया और बियर्ड। अब डर्मा रोलर करता है टाइनी फेस पे इंजरी क्रिएट करता है, जिससे क्या होता है ब्लड फ्लो बढ़ेगा और हेयर फॉलिकल के बढ़ने के चांसेस होंगे, लेकिन हंड्रेड परसेंट सक्सेसफुल नहीं है वो चांसेस और पता ही नहीं है कितना डेंजरस है वो, कितना प्रेशर लगाना होता है, कौन सी नीडल आपके फेस पे जाती है, क्योंकि डिफरेंट डिफरेंट टाइप की नीडल्स होती है, zero point two, three, five M M, और ये बिना डॉक्टर से पूछे घर पे खुद करते रहते हैं, which can cause serious acne marks हो सकते हैं, बहुत सीरियस acne हो सकता है और बहुत सारी problems. It's better to consult a doctor first, और इससे बेटर तो माइक्रो नीडलिंग है जो डॉक्टर के अंडर भी रहती है और साथ साथ बेटर और सेफ रिजल्ट्स भी है। minoxidil भी बहुत ट्रेंडिंग है, चैनल्स को पेनिट्रेट करके हेयर ग्रोथ बढ़ाएगा, लेकिन सक्सेस रेट उसका भी इतना नहीं है। और जिसको पता ही नहीं है कि स्किन आपकी सेंसिटिव है, कैसी स्किन है और कितना हार्ड लगाना चाहिए, बिफोर कंसल्टिंग ए डॉक्टर वो खुद ही लगाने लग जाते हैं। स्किन को बर्न करता है, स्किन को साथ साथ क्या वो रेड कर सकता है, acne प्रॉब्लम बढ़ा सकता है। So it's better to consult a doctor first. एक और वायरल मिथ है कि बार बार रेजर मारने से आपके बालों की ग्रोथ या दाढ़ी बढ़ जाती है, ऐसा कुछ भी नहीं होता है। I agree, एक दो दिनों के लिए वो जो टॉप बाल आता है वो हार्ड दिखता है, तीन चार दिन बाद वो बिल्कुल नॉर्मल और जैसा था वैसा ही हो जाता है। सो, क्योंकि ऊपर रेजर लग रहा है और नीचे जो हेयर फॉलिकल है उसकी ग्रोथ का कोई कनेक्शन ही नहीं है, और बार बार रेजर मारने से उल्टा आपकी जो पोर्स है वो सेंसिटिव हो जाते हैं, कभी कभी छिल जाते हैं, स्किन प्रॉब्लम्स बढ़ जाती है। जो दाढ़ी की रेस में भाग रहे हो ना वो बैकफायर कर सकती है। तो बेटर क्या है, आप अपनी जो जेनेटिक्स की ग्रोथ है ना उसके लिए थोड़ा सा पेशेंस रखिए, और जिनकी कम आती है या पैची है वो अच्छे से कैरी कर ही तो रहे हैं। अगर पेशेंस तब भी कम है तो go for medical opinion first. So guys, ये थी वो सारी ब्यूटी मिस्टेक जो हम सोच के कर रहे थे, which will benefit us, which actually are not. जो भी मैंने Bare Body Plus की Face Glow Cream बताई थी उसका लिंक मैंने नीचे दे रखा है। You can use the code FormalEdit20 to get 20% off. अगर आपको वीडियो में मजा आया तो लाइक, शेयर और कमेंट करना मत भूलना। अगर आप सब्सक्राइबर नहीं है तो प्लीज सब्सक्राइब कर।